चलिए स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ते हैं एक बीजपत्री भ्रूण का विकास। पहले, इससे पहले वीडियो में आपको बता दिया गया कि भ्रूण विकास क्या होता है। तो हम लोग पढ़ेंगे एक बीजपत्री भ्रूण का विकास, डेवलपमेंट ऑफ monacotyledonous एम्ब्रियो, मतलब कि एक बीजपत्री में आवृतबीजी को मैं बताया था कि दो पार्ट में बांटते हैं, एक बीजपत्री और दो बीजपत्री। तो हम लोग पढ़ेंगे एक बीजपत्री में भ्रूण का विकास। तो चलिए पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे एक बीजपत्री भ्रूण के विकास का अध्ययन लुजुला फ्रास्टेरी नामक पादप में किया गया था। देखिए यह एक अंग्रेजी जो है, यह एक अंग्रेजी पादप है। हमारा कहने का मतलब कि ये फॉरेन कंट्री में अधिकतर पाया जाता है। ये कहाँ कहाँ पाया जाता है थोड़ा ध्यान दीजिएगा। यूरोप में भी पाया जाता है, नॉर्थ अफ्रीका में पाया जाता है, वेस्टर्न एशिया में पाया जाता है, ठीक है ना। इसके साथ साथ हमारे यहाँ भी पाया जाता है थोड़ा बहुत पादप। तो देखेंगे लुजुला फ्रास्टेरी नामक पादप में पाया गया। पहले इसका अध्ययन किसमें किया गया? तो लुजुला फ्रास्टेरी नामक पादप में किया गया। यह एक बीजपत्री पादप होता है। एक बीजपत्री पादपों में युग्मनज लंबाई में बढ़कर अनुप्रस्थ विभाजन द्वारा बीजांड द्वार की ओर आधार कोशिका तथा निभाग की ओर अंतस्थ कोशिका का निर्माण करता है। इसको समझेंगे। देखिए ये बीजांड की संरचना है, तो इसमें आप देखेंगे कि जो भ्रूण यहाँ बनता है ये निभाग भाग है और बीजांड द्वार है। मैं इसमें बताया गया आपको, मैं बताया अभी कि बीजांड द्वार की तरफ जो है, जो भ्रूण की जो प्रारंभिक सेल होती है, जो कोशिका होती है, वो विभाजन करती है। अनुप्रस्थ विभाजन द्वारा जो है दो कोशिकाओं का निर्माण करती हैं। एक बीजांड द्वार की तरफ करती हैं, एक बीजांड द्वार की तरफ करती है, मतलब इधर इधर करेगी तो इधर जो करेगी इस कोशिका का नाम क्या होगा, तो आधार कोशिका होगा। और एक निभाग की तरफ करेगी, इधर की तरफ करेगी, जिसको हम कहेंगे अंतस्थ कोशिका, यानी कि दो कोशिकाओं का यहाँ पे बना भ्रूण दो कोशिकाओं का निर्माण करेगा। एक कोशिका आधार कोशिका का निर्माण करेगा, दूसरा अंतस्थ कोशिका का निर्माण करेगा। देखिए यहाँ पे दिखाया गया है, ये है, ये जो है ये जाइगोट है, यानी कि भ्रूण का निर्माण होगा, ये प्रारंभिक सेल है। अब इसमें से देखिए एक निलंबक सेल बना रहा है, मध्य कोशिका बना रहा है, अंतः कोशिका बना रहा है। तो इसमें से आगे पढ़ेंगे हम लोग, समझेंगे इसको। अंतस्थ कोशिका, देखिए आधार कोशिका से निलंबक का निर्माण होता है। जो आधार कोशिका होगा वो ऊपर की तरफ जो होगा, सॉरी बीजाणु द्वार की तरफ तो जो जो होगा वो जो है निलंबक का निर्माण करेगा, निलंबक का निर्माण करेगा। और दूसरा जो बता रहा है, देखिए अंतस्थ कोशिका के लंबवत विभाजन से दो कोशिकाएँ बनती हैं। अंतस्थ कोशिका लंबवत विभाजन करेगा, यानी कि लंबा विभाजन से जो है दो कोशिकाओं का निर्माण करेगा। इस प्रकार इन कोशिकाओं से टी आकार का शिशु बन जाता है, यानी कि देखिए विभाजन द्वारा जो है टी आकार का जो है शिशु का निर्माण हो गया है। यहाँ पे देखिए ये टी आकार का शिशु का निर्माण हो गया है, तो दो कोशिकाओं का निर्माण करा है। आगे देखेंगे, इसके बाद इसके बाद आधार कोशिका के विभाजन से बनी कोशिका में फिर से अनुप्रस्थ अनुप्रस्थ और लंबवत विभाजन द्वारा कोशिकाओं का निर्माण होता है। यानी कि अनुप्रस्थ विभाजन द्वारा जब जो कोशिका है, आधार कोशिका है, तो आधार कोशिका क्या करेगा कि विभाजन करेगा। जब विभाजन करेगा, देखिए यहाँ पर यहाँ पर निलंबक का निर्माण कर रहा है। देखिए यहाँ पहले देखिए आप पढ़िए इसको। इसके बाद आधार कोशि आधार कोशिका के विभाजन से बनी कोशिका में फिर से अनुप्रस्थ और लंबवत विभाजनों द्वारा कोशिकाओं का निर्माण होता है। यानी कि जो आधार कोशिका है वो दो कोशिका का विभाजन करेगा, यानी कि बार बार विभाजन होता रहेगा और उससे जो है देखिए फिर से अनुप्रस्थ विभाजन द्वारा लंबवत विभाजनों द्वारा कोशिका का निर्माण करेगा। इनमें सबसे ऊपर की ओर कोशिकाएँ निलंबक बन, बनाती हैं। निलंबक कोशिका यहाँ बनता है। देखिए निलंबक कोशिका बन रहा है यहाँ पे, तथा शेष कोशिकाएँ भ्रूण का निर्माण कर देती है। यानी कि यहाँ पर बीजपत्र का निर्माण करें, या देखिए भ्रूण का संरचना है ये ये निलंबक है, दिखाई दे रहा है ना। अब यहाँ पे कह रहा है भ्रूण भ्रूण के निर्माण में सहायता करती हैं। इस भ्रूण में एक बीजपत्र पाया जाता है। देखिए भ्रूण में एक बीजपत्र पाया जा रहा है, ये बीजपत्र है, या तो प्रांकुर पाया जाएगा या तो मूलांकुर पाया जाएगा, ठीक है ना। यहाँ देखिए यहाँ मूलांकुर है, दिखाई दे रहा है ना यहाँ पर, तो ये बीजपत्र है, ये पत्रधार है, यानी कि बीजपत्र को जिस कोशिका से बना होता है उस कोशिका को बीज पत्रधार कहते हैं। ये संपूर्ण कोशिका है, ये संपूर्ण कोशिका जो इसमें दिखाई दे रहा है संपूर्ण कोशिका है, कोशिका को हम बीजपत्रधार कहते हैं और इसके संपूर्ण भाग को हम बीजपत्र या स्कूलेटम कहते हैं, स्कूटेलम कहते हैं, इसको स्कूटेलम कहेंगे। ध्यान दीजिएगा आप लोग, स्कूटेलम मूलांकुर या प्रांकुर दोनों हो सकता है। यहाँ दिखाया गया है, यहाँ दिखाया गया तो भ्रूण के निर्माण में सहायता करते हैं। इस भ्रूण में एक बीजपत्र पाया जाता है, यानी कि एक बीजपत्र पाया जाएगा, मूलांकुर पाया जाएगा या तो प्रांकुर पाया जाएगा। इस भ्रूण में एक बीजपत्र पाया जाता है जिसे स्कूटेलम कहते हैं, जिसको हम स्कूटेलम कहते हैं। यहाँ देखिए ये संपूर्ण भाग जो है मूलांकुर या प्रांकुर का निर्माण कर रहा है, ये बीजपत्र है ना, तो ये जो है मूलांकुर या ये मूलांकुर या प्रांकुर का निर्माण करेगा। ये टोटल बीजपत्र आपको दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से जो है एक बीजपत्री पादप में भ्रूण का विकास हो जाता है। ये भ्रूण है, अब यहाँ से ये मूलांकुर जैसे मुड़ करके, और देखिए मूलांकुर होगा तो मूलांकुर नीचे की तरफ ऐसे मुड़ेगा और मुड़ करके मिट्टी में आकर के धंस जाएगा। और ये ऊपर वाला जो भाग है, ये ऊपर वाला ऊपर की तरफ ग्रो करके और क्या क्या चीज का निर्माण करेगा, तो प्ररोह का निर्माण करेगा, यानी कि स्टेम का निर्माण कर एक लंबा पादप तैयार हो जाएगा। यदि प्रांकुर पाया जा रहा है तो प्रांकुर ऊपर की तरफ ग्रो करेगा और मूलांकुर नीचे की तरफ ग्रो करेगा। प्रांकुर प्ररोह का निर्माण करेगा, मूलांकुर जड़ का निर्माण करेगा। इस तरह से नया पादप बन जाता है। तो आप पढ़ रहे थे एक बीजपत्री एक बीजपत्री पादप में भ्रूण का विकास, डेवलपमेंट ऑफ monacotyledonous एम्ब्रियो। तो सबसे पहले किसमें देखा गया था अध्ययन? लुजुला फ्रास्टेरी में नामक में देखा गया था, यह अध्ययन किया गया था इसका। तो इस तरह से हमें आशा है कि आप लोगों को एक बीजपत्री भ्रूण का विकास समझ में आ गया होगा। यदि आ गया है तो आप लोग कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।